इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं लाइट के बारे में ये क्लास 8 का वीडियो है और ये चैप्टर 16 अगर प्राची बूप में आप देखते हैं तो और ही सारे बुक्स में हैं लगभग सारे में सेम टॉपिक्स होते हैं किसी में डिफ्रेंस नहीं होते हैं तो जितने टॉपिक्स हम इसमें डिसकर करेंगे वहीं टॉपिक होगा और ही फिलाल आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ टॉपिक को डिसकर करेंगे let's understand, first हम लोग light के बारे में जानेगी कि एक्चुल में light है क्या और light हम किसी भी object को कैसे देख पाते हैं, उसके बाद reflection, luminous, non-luminous, opaque, translucent, transparent, earth, light, moonlight, क्या होता है, laws of reflection, real, virtual, concave और convex mirror के बारे में इसमें discuss करने वाले हैं, तो चलिए हम वीडियो को start करते हैं, तो first आप देख रहे ह और actually देखते हैं कि हम लोग का light जो chapter है, important chapter होता है, क्योंकि ये class 10 में भी आपको पढ़ना होता है, तो चलिए अब हम देखते हैं कि light होता है, तो देखें light का अगर हम बात दे रहें, तो एक चीज़ आपको याद रखना है, कि जो light होते हैं, light का जो raise होता है, light always travels in straight line, ठीक हमारा first topic रहेगा light में, इसको हम इसलिए discuss कर रहे हैं कि जो भी light का raise आते हैं, आपके घर में bulb होगा, sun का raise होगा, या कहीं से भी light का sources है, उसका जो raise आता है, वो हमारा क्या है, कि सीधा line में ही travel करता है, एक आप example देख सकते हों यहाँ पी, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक pipe लि हैं, एक candle को light कर रहे हैं, ठीक है, अगर हम इस object को यहाँ से हम observe करते हैं इसको, ठीक है, तो आप इसको, इस light को देख पाऊगे, हाँ देख पाऊगे, क्योंकि यह हमारा क्या है, कि सीधा है, इसलिए, अगर हम इसी चीज़ को थोड़ा सा हलका सा bend कर दे रहे हैं, और एक ब नहीं देख सकते हैं, क्योंकि इसका जो race लिकल रहा है, वो सीधा travel करता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि यहाँ से bend कर रहे है, फिर यहाँ से जाएगा, तो फिर वहाँ से travel करेगा, यहाँ से, आप देखते हो कि आपके घर में बलबर गरा जलते होंगे, तो light का जहां तक race जा पा देख पाते हैं, जैसे कि आप हमको देख रहे हो, है न, आपके घर के अगल बगल बहुत सारे ऐसा objects होंगे, जिसको आप देख पा रहे होंगे, अगर वही चीज को हम light को off कर देंगे, तो देख पाते हैं, नहीं देख पाते हैं, क्योंकि light जब किसी भी object पे fall करता है, जैस के eyes में जाकर enter हुआ, तब जाकर क्या होगा, हमको देख पाएगा, हमारे यहां पे बहुत सारे object रखे होएं, ठीक है, कुछ table है, चेयर है, तो ओस table chair को हम क्यों देख पा रहे हैं, क्योंकि light का, जो जहां से bulb का source है, वहां से a light आ रहे है, उसके fall हो रहा है, light और incident रेज, फ reflection कहने के मतलब यह चीज होता है, कि कोई भी object को आप देख पाते हो, तो due to reflection, यह कोई object रखा हुआ है, यहां पे एकड़म dark room है, और हम एक torch लिये हुए, अब इस पे हम torch को जलाते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, और हम यहां पे खड़े हैं, ठीक है, तो हम इस object को देख पा हैं, clear हो गया, अब हम लोग बात करते हैं, luminous and non-luminous, तो देखे, luminous body होता क्या है, non-luminous body होते क्या है, देखो luminous body कहने के मतलब वो चीज, कि जिसको, जिसके पास खुद का light हो, जो खुद से light को emit कर सके, जो खुद से light को produce कर सके, ऐसे आपके घर में बहुत सारे object होंगे, लेकिन वो सब जो object होंगे ना, mad mad materials होंगे, जैसे bulb हो गया, bulb खुद का light देता है, किसी के through light लेकर नहीं देता है, तो बल्ब जो है ना, ओभी हमारा luminous body हुआ, क्योंकि ये light खुद से ही meet करे, light glowing bulb को हम कह सके, bulb तो बंध हो जाएगा, तो क्या luminous body नहीं है, तो नहीं, क्यों हम लोग अपना खुद का light produce कर सकते हैं, हम अंधिरा में खड़ा रहेंगे, तो क्या आप देख सकते हो, हमको नहीं देख सकते हो, ऐसे object जिसका खुद का light हो, अब इसमें कौन-कौन स object आ जाते हैं, आप देख सकते हो, sun होगे आपका, stars हो गया, और एक हमारा firefly भी होता है, जिसको हम लोग जुगनू बोलते हैं, अपने language में, ठीक है, जुगनू बोलते हैं, sun होगे, stars होगे, firefly, ये सब का light produce करता है, खुद से light emit करता है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, luminous body बोलेंगे, और ऐसे object जिसको, जिसका खुद का light produce नहीं करता है, उसको हम लोग क्या कारण object हमको दिखाई देता है, तो हमारा क्या होगे, non-luminous body, बहुत बच्चे ऐसे confusion रहती है, ये चुकि मून होता है, मून का भी तो light है, मून भी तो light produce करता है, नहीं, मून क्या करता है, कि sun का light का reflection के कारण हमको sun का light ये लेगा, और इसमें reflection होगा, फिर earth तक आएगा, तब जाकर हम इसको देख पाते है, otherwise हम इसको नहीं देख पाएंगे, आगई बात समझ में, luminous क्या होता है, non-luminous, simple language हम लोग समझेंगे, luminous उस body को बोलते है, जिसका खुद का light हो, जैसे stars हो गया, sun हो गया, ये सब, fireflies हो गया, आप, आपके घर में glowing bulb हो गया, ये सब natural हमा जिसको आप देख सकते हो, हमारा क्या हो गया, non-luminous हो गया, clear है यहां तक कोई दिक्त नहीं, अब हमारे पस तीन objects है, जिसको हम लोग देखें कि opaque क्या होता है, translucent क्या होता है, transparent क्या होते है, देखो, opaque क्या होता है, जैसे कि यहां पर हम torch जला रहे हैं, और torch जलाने के बाद यहां से light हम दे रहे हैं इस पर, तो क्या होगा, क्या यह light इधर सीधर पार करेगा, नहीं करेगा, तो ऐसे object को हम लोग क्या बोलते है, trans, opaque object बोलते हैं, जो light को अपने से cross ना होने दे, उसको light को वहीं के block कर दे, वह से object को हम लोग क्या बोलेंगे, opaque object, जैसे हम भी हो गया या हमारे सामने light आ रहे हैं तो मेरा light क्या यहां से close करके इधर पार हो जाए अगर नहीं होगा है तो ऐस object को हम लोग क्या बोलेंगे आपके घर में wall हो गया है बहुत सारे ऐस object होंगे जिससे light close नहीं करता दूसरा है आपका translucent अब देखो translucent होते क्या है translucent object उस object को बोलेंगे जिससे थोड़ा बहुत light को क्या कर सके पास कर सके जैसे कि आप oil देख लो और प्लस में आपके घर में बहुत सारे ऐसे glass लगे हुए होते हैं window में जो कि आपको धुंदला दिखाई देता हार पर जब उसको light दोगे तो clear light उसमें नहीं पहुँच पाता ह आपके घर में copy होगा, copy में पढ़ते हो, copy में थोड़ा सा तेल गिरा देना गिराने के बाद देखना एक page में तेल गिराना और object से देखना तेल, copy से तो आर पर आपको दिखाई देगा लेकिन वह हलका फुलका दिखाई देगा दूसरे तरफ का light आपको दिखाई देगा तो मतलब कि ऐसे object जिससे हलका फुलका light को close करें, अब बात करते हैं transparent की, तो transparent होते क्या है, देखो transparent ऐसे object को बोलेंगे, जिससे पूरी तरफ light को pass कर सके, आपके घर में clear glass होगा, है ना, जिससे light पूरी तरफ पास कर, जिससे कि आपका जो car होते है, car का जो front वाला mirror होता है glass होता है, जिससे driver बैट कर आगे properly देख पाता है, तो हमारे transparent हो गया, ठीक है, clear water आपका transparent हो गया, तो I hope कि यहां तक आपको इस्दम clear हो गया होगा, अब हम लोग earth light के बारें पढ़ेंगा, moon light, तो earth light कहने के मतलब ये चीज, कि earth का भी light होता है, लेकिन कैसे, कैसे हम moon को दे सकते हैं, spherical shape में होता है, क्यों, क्योंकि sun का light इस पर पढ़ता है, या तो फिर opposite पढ़ रहा है, तो उस दौरान हम क्या कर पाते हैं, अर्थ को देख पाते हैं, चीज, ये reflection के कारएं, तो यही earth light हो गया, moon light हो गया, sun का light उस पर पढ़ेगा, तो हम reflection के कारएं उसको देख सक सकते हैं, ठीक है, अब देखो, laws of reflection, that is the main point of this topic, of this chapter, so I will teach you, listen me properly, अभी तक जो भी अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, तो आप कमेंट करके बोल सकते हो, किसर ये topic clear नहीं हुआ, नेक्स्ट वीडियो में आप इसको clear कर दीजएगा, लेकिन ऐसा हम को नहीं लग रहा है लेकिन उससे पहले reflection के बारे में देख लेते हैं कि reflection होते क्या है, तो देखो, हम एक plane mirror draw कर रहे हैं, है ना, ये जो हम mirror draw करने वाले है plane mirror, और इसके नीचे ऐसे इसलिए किया जाता है, कि that means कि ये polish रहता है, और plane mirror होते क्या है, ये हमारे एक करसे regular surface हो गया, regular मतलब कि जिसमे कहीं कुछ uneven areas ना हो, उपर नीचे ना हो, ऐसा तो drawing तो actual में है नहीं, लेकिन actual में ये क्या है कि plane mirror है, जो आपके घर में जो आप mirror देखते हो, जिसमें आपका image clear बनता है, वही चीज हम यहाँ पर draw किये हुए है, तो जब उसमें एक light pass होता है, जैसे कि यहाँ से हम एक light दि क्योंकि यहाँ पर यह जो था हमारा plane mirror था, तो यह एक neon होता है, जिसमें reflection वही होता है, बीच में हम लोग एक normal, यह हम draw करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, नॉर्मल बोलते हैं, यहाँ से light क्या हुआ हुआ, reflect हुआ, तो यह जो light reflect हुआ, इसको हम लोग reflected ray बोलेंगे, ठीक ह तो एक rays को लिया है, तो यह जो rays यहाँ से आ रहा है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, incident ray बोलते हैं, आप लोग पढ़े होंगे, I think, class 6 में, इसको हम लोग incident ray बोलते हैं, यह ray क्या होता है, यह वाला ray है, यह वाला भी ray है, इसका नाम क्या है, incident, और यहाँ से जो reflect हुआ, bounced back हुआ, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, reflected ray, और यह जो बीच में हम लोग लाइन रोख किया है, इसका क्या बोलते है, normal, ठीक है, यह हम लोग normal रोख करते हैं, अब यहाँ पर ऐसे plane mirror में यह चीज होता है, अब हम बात करते हैं, कि यह जो incident ray है, और नामल, इसके बीच में भी एक angle बन सकता है, बन सकता है, obvious बन सकता है, जो भी degree हो, 30 degree, 40 degree, whatever it is, और यहाँ पर भी एक angle बनेगा, तो इस angle को हम लोग क्या बोलते हैं, angle का denotion देंगे यहाँ और यह angle incident है, इसलिसका small i ले लेंगे, incident, i pour incident, और यहाँ पर reflected ray है, तो angle का symbol बनाएंगे, और यहाँ पर small r दे यह clear है, यह एक आपका reflection हूए, जैसे कि light जो होता है ना इस तरीका से, क्या होता है, reflect करता है, ठीक है, तो यह एक plane mirror पे था, regular surface पे था, एक आपका irregular surface होता है, जिसको हम लोग diffusion भी बोलता है, ठीक है, मतलब क्या होगा कुछ इस तरीका से आपके mirror होगा जिसमें आप incident rays तो दोगे लेकिन वो जो reflect होगा कुछ इधर चला जाएगा कुछ इधर चला जाएगा मतलब कि इसमें diffused कर जाएगा जो reflected ray होगा वो इधर उधर हो जाएगा that means कि इस तरह का mirror में आपका जो image बनेगा clear नहीं बन पाएगा जैसे कि आपके घर का wall जो होता है जो उखडखावर होते हैं उसमें जब reflected ray जाता है तो उसमें जब incident ray जाएगा तो जो reflect करेगा तो वो uneven type होगा diffused हो जाएगा तो I hope कि ये clear हो गया होगा अब यहाँ पे लोग laws of reflection को देखें कि laws of reflection होते क्या है ये कैसे काम करता है तो देखो laws of reflection basically अगर हम लोग बात करें तो उस सिर्फ और सिर्फ plane mirror पे ही possible है जैसे कि first law यहाँ पे क्या बोलता है we will know that जैसे यहाँ angle आई है यहाँ angle आए है तो आप देख रहे हो कि जिस angle से आपने light को दोगे उसी angle से जो raise है reflect होगा ठीक है तो एक चीज़ यहाँ पे possible हो सकता है angle I equal to angle R हो सकता है कि नहीं हो सकता है क्योंकि यहाँ पे जिस angle तिंग उसी angle से reflect करेंगा यहाँ अगर angle I 30 degree होगा तो angle R भी हमारा 30 degree ही होगा ठीक है तो यह first laws of reflection हुआ clear हो गया second laws of reflection क्या बोलता है let's understand यह हमारा एक plane mirror है ठीक है एक surface है तो सभी points आप देख रहे हो incident ray reflected ray और यह जो normal है सब एक point पे ही क्या कर रहा है lie कर रहा है ठीक है तो all all lines lie on same plane ठीक है lie on same plane यह आपका क्या हो गया second laws of reflection हो गया I hope कि यह भी आपको clear हो गया laws of reflection यह दो laws of reflection है जिसकों हम लोगों को पढ़ना था first में हमने क्या बताया आपको कि angle I equal to angle R होता है और second में क्या है कि जो भी raise है उस सब क्या है कि एक ही point पे lie करते है incident race normal हो गया reflected race अब एक point पे ही lie करते हैं और कैसे lie करते हैं incidentry यहीं है reflected ray भी यहीं है normal भी हमारा यहीं है ऐसा नहीं न कि incidentry यहाँ है normal यहाँ है reflected ray यहाँ है अलग-अलग point तो नहीं एक ही point पे है ठीक है तो यह laws of reflection होता है हमारा दो I hope यह भी आपको clear हो गया अब हम लोग next next की और move करते हैं next में हमारा क्या दिया हुआ है देखिए आपका laws of reflection के बाद virtual और real image that is the main topic है ना यह भी हमारा main topic ही है virtual real बहुत बच्चे को समझ में नहीं आता है तो virtual क्या होंगे और real क्या होंगे इस चीज के बारे मैं आप समझ हो देखो virtual कहने के मतलब यह ची कि जो भी आपका image बनेगा as it is copy type बनेगा है ना वो आपका copy होगा और real image that means कि वो आपको screen पे ही obtain करवा सकते हो जैसे कि आप मेरा videos देख रहे होगे mobile में है ना तो mobile में videos देख रहे हो तो यह जो image बन रहा है वो real है इसको क्या बोलेंगे real बोल सकते हैं TV का screen देखते हो है ना या कोई भी projector वगरा जो देखते हो जैसे कि यह हमारा board है इसको हम suppose कि screen मानने हम यहाँ पे खड़े real image which can obtain on the screen जिसको हम screen पर obtain करवा सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलते है real image बोलते है which can not be obtained on the screen यह is virtual image जिसको हम screen पर नहीं obtain करवा सकते हैं virtual image बोलते हैं तो आई होब यह भी आपको clear हो गया होगा simple language में लेकिन इसको हम लोग एकस्पिरिवेंट करके देखेंगे यहाँ पर कुछ हमने डो करेंगे और उसमें कुनकेaime, कॉनकेज मीरल भी हम लोग समझ लेंगे, हाना रियल और वर्टूल को भी समझ लेंगे इसका कुछ काररेक्रेस्टिक को भी देखेंगे रियल और वर्टूल को मोबाइल के screen TV के screen projector हो गया इस तरीका से लेकिन virtual image सिर्फ आप mirror में ही देख सकते हो मतलब कि plain mirror में आपका जो image बनता है वो कैसा होता है virtual होता है ठीक है कोई भी mirror में जो आपका copy हो रहा है वो आपका क्या है virtual image है और देखो virtual plain mirror का कुछ characteristic होता है जिसमें क्या होता है जो image बनता है virtual हमारा वो कैसा होता है erect होता है ठीक है पहला तो सीधा होगा image जो बनेगा इसमें सीधा होगा अबलब कि हम यहां खड़े आप घर में mirror होगा तो mirror में आप खड़े होते हो तो उसमें जो image बनता है क्या आपका ऐसे तेड़ा मेरा बनता है नहीं बनता है तेड़ा मेरा क्यूंकि reflection अच्छा होता है सिधा सिधा होता है तो क्या होता है कि हो हमारे image बनता है clear बनता है third option में क्या दिया हुआ है कि जो आपका image बनेगा जो distance जो होगा और distance भी क्या होगा same होगा that means कि आप अगर mirror आपका यहाँ है आप यहाँ खड़े हो तो यहाँ सी इतना तक distance मानलो 1 cm होगा तो image जो mirror mirror के अंदर जो image बनेगा आपका ओभी आपसे एक मीटर ही दूर रहेगा आप पीछे जाओगे तो ओभी उसमें भी देखता है कि पीछे जाएगा अगर यह चाहिए आपको नहीं समझवाँ तो अभी जाकर mirror में देख को फिर मेरा वीडियो देखो अब mirror में आगा पीछे जाओगे पीछे आएगा पास में खड़े हो जाओगे पास में खड़े हो जाएगा है की नहीं है तो ऐसे image को हम लोग virtual image बोलते हैं clear है कोई डिकतर तीन characteristic erect होगा, same size का होगा, distance भी क्या होगा हमारा same होगा और virtual image हमारा क्या होगा कि concave में, concave mirror में बनता है concave mirror में दोनों image बनते हैं real भी होते हैं और virtual भी होते हैं अब आपको यहाँ पे एक चीज़ और नहीं समझ में आ रहा होगा कि sir, concave mirror होते हैं पढ़े होंगे तो आया होगा, लेगिन इसके बार में class 10 में अच्छे से दिया हुआ है लेगिन फिर भी हम आपको यहाँ पे कुछ बता दे रहे हैं ताकि आपको जो भी confusion होगो लगभग clear हो जाएगा तो चलिए हम देख लेते इसको अब देखो यह real image का जो characteristic होता है जो है as it is आपका image है वो तो है ही है बनता ही है उसमें जो image में आप देखते हो उसमें ना हम घटा सकते ना बढ़ा सकते resolution को ही बढ़ा सकते टीवी में देख रहे हो तो आजसा नहीं कि कुछ देर बाद बढ़ा हो जाए कुछ देर बाद छोटा हो जाएगा जो आपको image है इसमेरा जो image दिख रहा है वहीं इसा है ना ऐसा नहीं कि हम वहां से अकर image बन गया उसमें हम कुछ और भी कर सकते हैं आगे-पीछे जाएंगे तो भी आगे-पीछे नहीं जो हम यहां पर बन गया तो रियल इमेज होता है रियल इमेज बिसिकली सिर्फ convex mirror में ही बनता है यहां पे क्या है कि इसको हम लोग क्या बना रहे हैं एक circle का ही half part लिए हुए हैं ठीक है और यहां पे भी हम लोग एक circle का ही half part लिए हुए है और Concave और Convex समझेंगे हम इसको पहले ही लिख देते हैं Concave और फिर इसमें हम लोग Convex लिख देते हैं लेकिन Concave और Convex होते क्या है देखो Cape से याद रखने का चीज है Cape मतलब क्या होता है गुफा होता है तो गुफा अंधर की ओर होता है व्याद मेंज कि इसका जो Reflecting surface होगा इधर की ओर होगा अंदर की ओर होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे Concave आप अधर की ओर होगा अब कौन के मेरे तक क्या characteristic है इसमें real भी बनाएगा और virtual भी बनाएगा लेकिन इस पर depend करता है कि focal length पे ठीक है जो कि आपको अभी नहीं पढ़ना एक यहां पर point होता है जिसको basically हम लोग piece एडे note करते हैं यहां पर एक line होता है ठीक है यह line क्या होता है हम बताएंगे पूरा line principle axis पूलते हैं जो class 3 में होगा हम जो बता रहे हैं आप इसको समझो रिफिला और देखो यहां पर point होता है जहां पर raise आकर मिलते हैं जैसे कि अगर हम एक raise यहां से देंगे अब एक raise यहां से देंगे तो obvious है कि यह जो reflect करेगा इधर की और तो नीचा है का raise इसका raise इधर की हो रहाएगा ठीक है यहां की हो रहाएगा और देखो एक चीज़ और है कि जहां पे actual point meet करता है वहीं पर क्या होता है image बनाता है अब देखो यह reflecting surface कहीं infinite से आ रहा है कहीं दूर से आ रहा है तो इसका point यहां पर आकर मिलेगा तो यहां पर क्या होगा image बनाएगा तो यह हमा दी निरर बने तो हमारा वर्चूवल होगा लेकिन यह मीरर के सामने बन रहा है क्यों मीर בת इसमें हमारा घूर्ट मीरर के सांदे बन घंता नहीं करते हैं यह वाला यह पूंट का कहीं मिले देखो यह ऐसे चला जाएगा कॉंट्टिव यह जाएगा काःए Mark सब्सक्राइब फोकस बोलते हैं और यहां तक का डिस्टेंस को क्या बोलते हैं कोकल लेंथ बोलते हैं अब देखो एक चीज़ और है कि इसमें तो कॉन्के में तो दोनो बनता था रियल और वर्चूल ये तो हम लोग रियल को देख ली है लेकिन वर्चूल कैसे बनेगा तो देखो वर्चूल का एक चीज़ है कि अगर आप जो अब्जिक्ट है फोकस पर है ठीक है फोकस पर है या इससे दूर है तो हम मारा क्या बनेगा अगर यहाँ पर आपको कोई बनेगे बहुर्टिव क्या बनेगा न है अब देखो convex mirror हमेशा क्या बनाता है virtual image बनाता है चीक है क्या बनाएगा हमेशा virtual image बनाएगा क्यासे इसमें भी तो हमारा यहाँ पे line होगा अना अब इसमें हम reflected raise को देंगे तो reflected raise देंगे तो देखो इधर से यह diverge ऐसे की यूर है तो यह diverge इधर करेगा reflect करेगा इधर की और आप करके देख लेने को पन्गेक्स मीरुगा इधर की और तो ये भी point कहीं जाकर मिलेगा नहीं मिलेगा तो जो image screen पर बनता है जिसके यह हमारे screen ही हुआ mirror तो इसका सामने बनेगा तब हम लोग उसको real बोलते हैं लेकिन बिहाइंड दी मिरर, यह मिरर के पीछे वाला साइड हो गया, इसका मिरर का इधर पीछे हो गया, तो इधर, अब इधर से हम लोग एक इमेज नरी लेते हैं, तो यह पॉइंट यहाँ पे आके मिल रहा है, तो कोई अब्जेक्ट अगर रखा हुआ है, इंक नाइट पे, इसक कौन केब मिरर होता है, उसमें वर्चूवल और रियल दोनों बनते हैं, वो डिपेंड करता है, उसका फोकस पे, अगर फोकस पे है या उससे दूर है, तो क्या बनाएगा वो हमारा वर्चूवल बनाएगा, और अगर वो फोकस के नजदीक है, तो basically क्या देगा हो, हमारा उ इस एक्जाम में आपको नहीं आएंगे, इस तरह से ड्रो करने के लिए, प्लेन मिरर का ही होगा आपका, उसी पे ड्रो करने, ये क्लास थेंथ में बना हुआ है, लेकिन आप समझ गया हो, तो अच्छी बात है, क्लास थेंथ में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, अगर इस